पाँच सितंबर यानी कि शिक्षक दिवस के दिन छपरा से एक तस्वीर वायरल होती है। उस तस्वीर में एक शिक्षक साहब अपने हाथ में कट्टा लेकर केक काट रहे थे। उसके एक दिन बाद खबर आती है कि पुलिस ने जब तहकीकात करने की कोशिश की तो मालूम चला कि वो कट्टा था ही नहीं, वो एयर गन था। लेकिन छपरा के पत्रकार जो वहां वो सब चीज कवर कर रहे थे, उन्होंने बताया कि पुलिस ने मामले में झमेला कर दिया है, वो एयर गन नहीं था बल्कि कट्टा था और शिक्षक साहब पे कुछ नहीं हुआ। शिक्षक साहब का नाम क्या था?
गुरु अफजल।
गुरु अफजल। अफजल जी का कट्टा पुलिस ने कहा कि नहीं वो एयर गन है। ठीक, अब दूसरा बात सुन लीजिए। दूसरा बात होता है कि आदित्य तिवारी नाम का लड़का है, उसको 20 तारीख को कुछ लड़के मिलकर, पांच लड़के मिलकर कहते हैं कि तुमको मार देंगे। वो जो लड़का लड़के कहते हैं कि तुमको मार देंगे उसका उम्र है 15 साल, और जो जिस लड़के को मारा जाता है आदित्य तिवारी उसका उम्र है 15 साल। अब उसके बाद उसके बाद 20 को जब ये लोग धमकी देते हैं तो 21 को जब वो बच्चा स्कूल में जा रहा था, अपने सरकारी विद्यालय में पढ़ता था, तो उसको पांच सात जगह चाकू से वार किया गया, उसका स्पॉट डेथ हो गया। उसके बाद वो दो आदमी अभी तक पुलिस के शिकंजे में है। पुलिस वाले कह रहे हैं कि हम इनको पकड़े हैं, लेकिन छपरा के लोग कह रहे हैं कि वो खुद ही जाके सरेंडर कर दिए हैं। मारने वाले तीन बच्चे भागे हुए हैं। पंद्रह साल का बच्चा कैसे फरार हो सकता है, ये छपरा पुलिस समझाएगी। और उसके बाद अब ये खबरें चल रही हैं कि आखिर उनका मनोबल कैसे बढ़ गया। अब मनोबल बोलते बोलते आपको लगेगा कि हम पत्रकारिता करते करते पगला गए हैं, लेकिन ऐसा बात नहीं है। अफजल गुरु साहब थे, मास्टर साहब, जिनके हाथ में कट्टा था, और छपरा में जिन लोगों ने मारा है उन लोगों का नाम है मोहम्मद गुड्डू, मोहम्मद साहिल, ऐसे करके नाम है, आप समझ सकते हैं।
गुड्डू नाम था, मोहम्मद गुड्डू।
और उसके बाद अभी खबरें चल रही हैं कि तीन लोग भाग गए हैं। तरह तरह का, कोई बोल रहा है लड़की बाजी का केस था, कोई बोल रहा है कोचिंग का केस था। लेकिन सवाल ये है कि कट्टा वाला पहले केस होता है पांच तारीख को, बीस को बोलता है मार देंगे, इक्कीस को स्कूल के सामने दौड़ाकर मार देता है। क्या हो रहा है?
देखिए, सबसे पहले तो मामला यहाँ से था कि पाँच सितंबर के दिन जो अफजल जी थे, टीचर हैं पेशे से, वो टीचर्स डे के दिन केक जो है काटते हैं कट्टा से, कट्टा लेके केक काटते हैं, वीडियो वायरल होता है, पुलिस संज्ञान लेती है, उनको पकड़ती है, फिर छोड़ देती है और एक तस्वीर जारी करती है सारण पुलिस।
हम्म। हाँ। हाँ।
और तस्वीर एकदम भिन्न है, वीडियो आप देख पाएंगे और तस्वीर भी देख पाएंगे। तस्वीर जो है वो एयर गन का तस्वीर जारी होता है और कहा जाता है कि शिक्षक के पास से हमें यही वाला गन मिला है, यानी कि एयर गन मिला है। उसके बाद से उनको छोड़ दिया जाता है।
हम्म।
उसके बाद से सोशल मीडिया पे और जो भी सोशल एक्टिविस्ट लोग हैं वो कह रहे थे कि इस तरह तो अपराधियों का मनोबल बढ़ जाएगा। और यही देखने को मिला बीस तारीख को। बीस तारीख के दिन ये लोग जो पांच लड़के थे वो आदित्य को पहले धमकी दिए कि तुमको मार देंगे।
हम्म। हम्म।
लड़ाई हुआ था किसी बात पे, पंद्रह साल के, हाँ जलालपुर का मामला है, जलालपुर हाई स्कूल में पढ़ते थे वो लोग और वहां पे कहे कि हम तुमको मार देंगे।
हम्म। जलालपुर का मामला है ये। हम्म। हम्म। ठीक।
बीस तारीख को रात में जो मारने वाला लड़का है मोहम्मद गुड्डू और उसके पांच साथी, वो Facebook पे स्टेटस लगाता है, भोजपुरी गाने के साथ स्टेटस लगाता है कि आज जेल हुई, कल बेल हुई या परसों से हुए खेल हुई, और लिखा रहता है कि जलालपुर में काल खेला हुई।
हम्म। हम्म। हम्म।
और सुबह के ग्यारह बजे जब आदित्य तिवारी अपने स्कूल में आते हैं, मतलब हाई स्कूल में आते हैं परीक्षा देने के लिए, इंटरनल एग्जाम जो चल रहा है अभी मैट्रिकुलेशन का, उसका परीक्षा देने जब आते हैं तो पांचों लोग एक साथ मिलके उस पर चाकू से वार कर देते हैं।
हम्म।
चाकू से वार करते हैं तो कोई भी बचने के लिए भागता है, आदित्य तिवारी भी भागे, लेकिन पकड़ के चाकू मारा गया, फिर चाकू को मोड़ दिया गया। परिजन ये बात बताए हैं कि चाकू लगा के मोड़ दिया गया और वहां पे आदित्य तिवारी तड़प रहा था।
हम्म।
दूसरा चीज ये है कि हाई स्कूल के जो भी टीचर थे उनसे कहा गया कि हाँ कोई गाड़ी वाड़ी दे दो, अगल बगल का जो लोग था कि अस्पताल पहुंचा दिया जाए। हाई स्कूल का कोई भी टीचर बाइक तक नहीं दिया कि उसको अस्पताल पहुंचाया जा सके।
हम्म।
तो यहाँ पे लोग ये कह रहा है और मामला भी यही है कि पाँच सितंबर के दिन अगर उस शिक्षक पे कार्रवाई हो गई होती तो शायद ये घटना नहीं घटती, क्योंकि इसको कड़ी को जोड़ने का सबसे एक सटीक उदाहरण ये है कि 20 तारीख तो 20 तारीख को उसने धमकी दिया था कि तुमको कल मार देंगे।
वीडियो भी अपलोड किया था।
हाँ, वीडियो भी अपलोड किया था और तीन दिन पहले जिसने मारा है उसका बर्थडे था और वो भी कट्टे से केक, हाँ कट्टे से केक काट रहा था और वो वीडियो सारण पुलिस को नहीं मिला और तीन दिन के बाद इसको मार दिया गया लड़के को।
कट्टा और तलवार से केक काट रहा था। हम्म
हाई स्कूल भी कुछ नहीं किया। हाई स्कूल के जो हेडमास्टर हैं उन्होंने एक आवेदन जारी किया है, मतलब एप्लीकेशन लिखा हुआ है, उस पर लिखा हुआ है कि स्कूल में कोई भी घटना नहीं घटी है।
हम्म।
अब इस बात से आप अंदाजा लगाइए, और सारे, हाँ बचा रही थी, और सारे टीचर का साइन किया गया है और एक छोटा बच्चा भी उन सारे सिग्नेचर को देख ले तो वो भी ये बता सकता है कि सारा सिग्नेचर एक ही व्यक्ति ने किया है, क्योंकि कहा जाता है ना कि नेचर और सिग्नेचर नहीं बदलता है, हर किसी का साइन जो है अलग अलग होता है, लेकिन जब आप साइन देखेंगे तो सारा सिग्नेचर सेम है, एक तरीके से किया गया है।
नहीं, वो अपने आप को बचा रही थी। हाँ। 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 एक तरीके से किया गया। एक सारण के आदमी का पोस्ट पढ़े थे, वो लिखा था कि मीडिया में ये बात क्यों नहीं है, और बहुत अच्छा से एक्सप्लेन किया गया था, कभी कुछ धर्म की बातें की गई थी। तो ऋषभ जो छपरा कवर करते हैं एज अ पत्रकार, तो मीडिया में बात क्यों नहीं इतना उछल रहा है अभी?
कौन सा बात?
इस यही बात आदित्य तिवारी का, बहुत कम ही लोग हैं जो दिखा रहे हैं।
नहीं, अब देखिए दो तरीका है, एक तो यहाँ पे धार्मिक मामला है, इसको मतलब धार्मिक कह सकते हैं, क्योंकि आप समझिए कि एक शिक्षक कट्टे से केक काट के बच जाता है क्योंकि वहां के जो थाना प्रभारी हैं उन्हीं के धर्म से आते हैं, ये लोग कह रहा है।
हाँ। हम्म। हम्म।
हम एक पत्रकार हैं, ये हाँ हम एक पत्रकार हैं, मेरे मन का कोई भी बात नहीं है, जो हम देख रहे हैं सुन रहे हैं, जो लोग कह रहा है हम वही बताना चाहते हैं।
हम्म ऐसा वहाँ माहौल बना हुआ है। हाँ। हाँ हाँ। करेक्ट करेक्ट हाँ।
लोग यही कह रहा है कि मोहम्मद जकारिया उनका नाम है, मांझी थानाध्यक्ष जो हैं वो शिक्षक को बचा लिए क्योंकि वो उसके धर्म के थे, ऐसा लोग कह रहा है।
हाँ। हाँ। करेक्ट हाँ।
और उसके बाद से ये बच्चे का हत्या हो गया और ये भी कट्टे से केक काटे मारने वाले, लेकिन ये लोग भी बच गया है।
हम्म। हाँ। हाँ।
और लोग इसलिए डर से कुछ नहीं कहता है, कुछ नहीं बोलता है, क्योंकि अगर वो दूसरे संप्रदाय का है, दूसरे धर्म का है, अगर वो छोटा सा गलती कर देना तो उसमें तुरंत एफआईआर हो जाता है। ये बात सब लोग जानता है छपरा में।
हम्म हम्म
और इसमें कहीं ना कहीं जो है विधायक का भी नाम लिया जाता है कि जो मांझी के विधायक हैं वो संरक्षण देते हैं अपराधियों को, क्योंकि कल हमने एक स्थानीय नेता हैं जो निर्दलीय चुनाव लड़ते हैं, राणा प्रताप सिंह डब्लू उनका नाम है, तो वो सीधे तौर पे ये बात कहें कि सत्येंद्र यादव मांझी विधायक अपराधियों को संरक्षण दे रहे हैं क्योंकि वो खुदे अपराधी हैं।
हम्म। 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 हम्म।
मांझी वाले केस में टीचर को बचा लिया गया और यहाँ पे कातिलों को बचाया जा रहा है। समझिए कि पंद्रह साल का लड़का कैसे फरार हो सकता है। और ये पांच लड़कों का जो नाम है इसमें केस में नाम है, उसमें एक और व्यक्ति का नाम जोड़ा जा रहा है जिसकी उम्र पचपन से साठ वर्ष है और कहा जा रहा है कि वही मास्टरमाइंड है।
हम्म। अच्छा ये बताइए, एसपी साहब के बारे में भी बहुत बातें चल रही हैं, कहा जा रहा है कि एसपी साहब खुद ही सब कुछ देख रहे हैं, क्या कर रहे हैं? आप लोग का छपरा का मूड क्या है और आपने जो पड़ताल की उसमें क्या निकल के आया?
देखिए, जब मांझी वाला केस हुआ था तब जो अ, हमारे संतोष कुमार एसपी हैं सारण के, वो छुट्टी पे थे, ठीक है ना, और प्रभार में एक महिला एसपी आई हुई हैं धूरत साइला सावलीराम।
हम्म। हम्म।
तो एसपी साहब से कुछ पत्रकारों ने बात की तो उन्होंने कहा था कि जब हम आएंगे तो इस मामले को देखेंगे। बाकी आज एसपी साहब आ गए हैं।
हम्म।
उन्होंने वो जब मृतक के घर पहुंचे थे तो वो कह रहे थे कि इसको धार्मिक मामले का रंग दिया जा रहा है।
हम्म।
बाकी घर के लोग खुद ही कह रहे हैं कि धर्म के आधार पर मारा गया है।
हम्म। हम्म।
आज हमारे घर का बच्चा मरा है, कल किसी और के घर का बच्चा मरेगा, क्योंकि उन लोगों का जो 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 वो लोग सेम गांव के हैं, भटकेसरी एक गांव है जलालपुर में, वहीं के आदित्य तिवारी भी हैं जो मर चुके हैं और मारने वाले भी वहीं के हैं, वो लोग दोस्त थे, मरने वाला भी और मारने वाला भी दोनों एक ही गांव के हैं।
हम्म। हम्म। सुने पूरा गांव छावनी में तब्दील हो गया है।
हाँ, लगभग 400 से 500 पुलिस है और जितने भी आरोपी हैं सबके घर पे पुलिस है।
हम्म।
और परिजन जो जिसके घर का लड़का मरा है उन लोग का तो ये आरोप है ना कि दो भाई थे आदित्य तिवारी, बड़े भाई जो हैं आर्मी में हैं, राजस्थान में पोस्टेड हैं और ये घर पे रहते थे। उनके पिताजी पिता जो हैं आदित्य तिवारी के, वो कह रहे हैं कि हमारे घर पे सुरक्षा होनी चाहिए ना, क्या पता कि कल को कोई और आके हमको मार दे, मेरी पत्नी को मार दे।
हम्म। सही बात। हम्म। हम्म।
मतलब दो दिन हो चुका था, लाश अभी तक घर में है।
हम्म। लाश आपको नहीं जलाया गया है, क्यों?
नहीं, इंतजार में था लोग कि बड़े भाई आए उसके बाद लाश को जलाया जाएगा, समझिए।
इंतजार में हो गया। हाँ।
और वो लोग उन लोग का सीधा आरोप था पुलिस पे।
क्या माइंडसेट क्या है, क्यों हो रहा है सब सारण में?
देखिए सबसे पहले तो
एक वो एक सुने थे आपका बिल्डिंग फूट गया था, कोई बाद में बोला गया था कि पटाखा से फूट गया है, कोई बोला बम था उसमें।
हाँ हाँ, खुदाई बाग में ये घटना घटी थी, ठीक है ना।
हाँ। हाँ, हाँ।
बहुत हाँ, बहुत जोरदार ब्लास्ट हुआ था, बिल्डिंग गिर गया था।
लाइव कवरेज किए थे आप। हाँ। हाँ, पूरा बिल्डिंग गिर गया नीचे। हाँ, हाँ।
लेकिन अगल बगल के जो लोग थे कह रहे थे कि बम ब्लास्ट हुआ है, क्योंकि पटाखे के आवाज़ में और बम के आवाज़ में बड़ा अंतर होता है।
हम्म,
दिवाली में पटाखे फूटते हैं तो हम लोगों ने भी सुना है, और बम का जो धमाका होता है, समझिए कि जब बम फटा था या पटाखा फटा था तो घर का जो मलबा था उससे जो ईंटें निकली थी वो 200 मीटर दूर जाके एक बिजली के खंभे में लगी थी।
सर। हम्म, हम्म। हम्म।
तो जो उसका एंगल होता है ना, जो लोहे का बना होता है मजबूत एंगल, जिसपे 11000 वोल्ट की लाइनें गुजारी जाती हैं, वो टूट गया था।
हम्म।
पटाखे से इतना बड़ा धमाका 20 फीट ऊपर जाके पोल तोड़ देगा। लेकिन सारण पुलिस इसको भी रफा दफा कर दी।
हम्म। रफा दफा कर दिया।
हाँ, इस पर भी कुछ सुनवाई नहीं है, अभी तक कुछ मामला क्लियर नहीं हो पाया। इसको दबा दिया गया कि हाँ पटाखे की फैक्ट्री में आग लगी थी।
हाँ, हाँ।
तो उसके बाद से ही लोग अंदर से डरे हुए हैं, ये बात को मानिए आप, सारण के लोग अंदर से डरे हुए हैं, क्योंकि उन्होंने माझी का भी केस देख लिया, ये भी केस देख लिया, और घर वाले सीधे तौर पे कह रहे हैं कि पुलिस भी जो है आरोपियों को बचा रही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
दो लोग गिरफ्तार हुए हैं, पुलिस ना, बिल्कुल सुरक्षा नहीं है कोई।
सुरक्षा मरने वाले के यहाँ नहीं है। हाँ, मारने वाले के यहाँ है।
हाँ, मारने वाले के यहाँ सुरक्षा है, पूरा गांव छावनी में तब्दील है। अब देखिए आगे क्या होता है। एसपी साहब आज आए थे, उन्होंने कहा कि कार्रवाई होगी। पिछले वाले में भी कहे थे कि कार्रवाई होगी। अब देखिए मांझी वाले पे क्या कार्रवाई होती है और यहाँ वाले पे क्या कार्रवाई होती है।
चलिए, ये छपरा के जलालपुर की घटना थी। बाकी आप लोग समझदार हैं कैसे क्या सोचना है। हम आपको भी जब के स्क्रीन पर चल रहा है वो इसका इस मामले का एफआईआर है। जो आदित्य तिवारी है उनके माता जी ने सब कुछ लिखा है, साफ साफ शब्दों में ऋषभ ने जो बोला है वो सब साफ शब्दों में लिखा हुआ है। आरोपी के नाम के साथ सब कुछ लिखा हुआ है। ये तक लिखा गया है कि एक दिन पहले 20 तारीख को पहले धमकी दी गई, 21 तारीख को बच्चा स्कूल जा रहा था, फिर उसको मार दिया गया। सारा सब नाम के साथ मेंशन है, नीचे उनका साइन है, फोन नंबर है।
और एक चीज और है, जो लड़का मारा है उसका Facebook प्रोफाइल जो था उसमें पहले से, मतलब उसका पहले से किसी लड़के को ऐसे गर्दन पे चाकू लगा के फोटो लगाया है, कभी हाथ में गन लेके लगाया है।
हाँ। हम्म।
और जो सारण पुलिस आज कह रही है कि मीडिया के लोग या कोई भी व्यक्ति इस मामले को अगर उछालते हैं, गलत रंग देने की कोशिश कर रहे हैं, उन पे कार्रवाई होगी। तो कार्रवाई तो पहले उन लोगों पे कीजिए ना आप, जो मारा है उसको पकड़िए ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
फोटो डाल रहा था उतना दिन पहले से, तीन दिन पहले वीडियो जारी हो गया उसका कट्टा से केक काटते हुए, एक टीचर का हो गया, उस पर कोई कार्रवाई नहीं हुई। लेकिन जो लोग सच जाके दिखाएगा ना, देखिएगा इस पे बहुत सारे पत्रकारों पे एफआईआर होगा, खाली इस मुद्दे को दबा देने के लिए।
हम्म। हम्म।
ये मेरे को लगता है, हम देखते हैं अपने छपरा में।
चलिए, पुलिस वाले के पास दारू खोजने के अलावा और कोई काम नहीं है, तो मजबूरी है। वरना साइबर सेल की जो टीम होती है वो देखते रहती है कि जिला में कौन गलत काम कर रहा है या फिर जिला में किसका ऐसा नाम है जो भड़काऊ कुछ कर सकता है। लेकिन अफसोस है कि पुलिस वालों को ये काम नहीं है। बाकी आप क्या सोचते हैं सारण के जलालपुर इस घटना पर, कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। बाकी हमारी कोशिश रहेगी कि आदित्य तिवारी को न्याय मिले, हम लोग वीडियो करते रहेंगे, आपको पल पल का अपडेट देते रहेंगे। अब Janta Junction देख रहे थे, मेरे साथ ऋषभ है, ऋषभ छपरा अपडेट के पत्रकार थे। बहुत शुक्रिया आने के लिए, बहुत बहुत धन्यवाद।